दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, ये video BA first year, second year, third year तीनों ईयर के छात्रों के लिए इंपॉर्टेंट है, जिनका भी सब्जेक्ट अर्थशास्त्र है, क्योंकि लगभग लगभग यूनिवर्सिटियों में परीक्षाएं लिखित ही होने वाली हैं, तो सिमिलरिटी काफ़ी ज़्यादा है, ठीक है। तो दोस्तों, आप लोगों के समस्त में फाइनली economics यानी कि अर्थशास्त्र का पूरा का पूरा मॉडल क्वेश्चन पेपर लेकर आ चुका हूँ। आपकी परीक्षा में किस प्रकार के क्वेश्चन पूछे जाएंगे, कितने पूछे जाएंगे और कौन से प्रश्न इस बार आपके एग्जाम में आने के ज़्यादा चांस है, वो हम आप लोगों को बताने वाले हैं। तो वीडियो को लास्ट तक देखेंगे। अगर आपको ज़रा सा भी भरोसा है हम पे तो वीडियो को देखिए, अदरवाइज स्किप करके चले जाइए। भरोसा है तो आप लोगों को मैं गारंटी दिलाता हूँ, इस वीडियो से आप लोगों को कम से कम 20 से 25 नंबर कम से कम क्लियर कराऊंगा, क्योंकि वही मैं सारे क्वेश्चन इस वीडियो में रखा हूँ पिछले कई सालों के जो लगातार क्वेश्चन पूछे गए हैं और जो आपके एग्जाम में आने के ज़्यादा चांस है उसके एक्सपीरियंस के हिसाब से मैं आप लोगों को क्वेश्चन बताने हूँ, बताने वाला हूँ। तो अति लघुत्तरीय, लघुत्तरीय, विस्तृत उत्तरीय तीन प्रकार के क्वेश्चन हैं और सारे क्वेश्चन टॉप लेवल के हैं। एक एक करके हम आपको बताएंगे और कौन से ज़्यादा एग्जाम में आपके आने के चांस है क्वेश्चन के, वो भी हम आपको बताएंगे। तो पहले बढ़ेंगे हम अति लघुत्तरीय क्वेश्चन की ओर। आप लोग देख ही पा रहे हो, आप लोगों के लिए मैंने अभी आप लोगों का पेपर है तो मैंने सोचा आप लोगों के लिए क्वेश्चन तैयार कर दिया जाए, आप लोगों को इन्फॉर्मेशन भी कर दिया जाए। सारे क्वेश्चन मैं आप लोगों को इंपॉर्टेंट टॉप लेवल के बताऊँगा। आंसर आप लोगों को अपनी सीरीज या फिर गूगल पर सर्च करके पढ़ना होगा, ये याद रखिएगा, ठीक है, क्योंकि इतना टाइम नहीं कि मैं आंसर भी बता पाऊँ, ठीक है, और आप लोगों के पास टाइम नहीं कि वीडियो इतना लंबा देखें आप लोग, ठीक है। पहला क्वेश्चन है कि विदेशी विनिमय, ठीक है, विनिमय का क्या अर्थ है। तो टॉप लेवल का क्वेश्चन है, ये एग्जाम में आने के पूरे चांस है। याद रखिएगा, जितने भी क्वेश्चन सारे मैंने फिल्टर करके रखे हैं, ये आप लोग याद रखिएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि मुद्रा मूल्य का अर्थ क्या है। तो मुद्रा मूल्य जो होता है उसका मतलब क्या होता है, उसका अर्थ क्या होता है, उसको आप लोगों को लिखना है। इन सारे क्वेश्चन का जो आंसर मैंने आपको बता दिया, आपके सीरीज या गूगल पे मिल जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि बैंक दर से क्या आशा है। ये क्वेश्चन आप लोगों को रट लीजिएगा, आपके एग्जाम में आने के बहुत ज़्यादा चांस हैं, तो पढ़ के जाइएगा। बैंक दर से क्या आशा है, ठीक है, बहुत ही टॉप लेवल का क्वेश्चन है, एग्जाम में आने के चांस है, ठीक है। अगला प्रश्न है कि भारतीय मुद्रा बाजार की विशेषताएं बताइए। तो जो भारतीय मुद्रा बाजार की विशेषताओं का आप लोगों को उल्लेख करना है या फिर उसकी मुख्य विशेष क्या है वो आप लोगों को लिखना है। ये क्वेश्चन कोई ज़रूरी नहीं कि अति लघु उत्तरीय में पूछा जाए, हो सकता है लघु उत्तरीय या फिर विस्तृत उत्तरीय में पूछा जाए, इसलिए आप लोग उसका पूरा का पूरा हिस्ट्री उस क्वेश्चन के बारे में पूरा उसका डिटेल पढ़ जरूर लीजिएगा, ठीक है, क्योंकि अति लघु उत्तरीय क्वेश्चन आ जाएगा तो पचास शब्द में आप लोगों का आंसर लिखना होगा, दो नंबर मिलेंगे। वही अगर लघु उत्तरीय में आ गया तो उसमें आप लोगों को पाँच या सात नंबर मिलेंगे, ठीक है। यही अगर विस्तृत उत्तरीय में आ गया तो पूरे पूरे दस नंबर आपको मिलेंगे, ठीक है। तो इसलिए पूरा का पूरा यानी कि जितना भी इसका आंसर है डिटेल में पढ़ लीजिएगा, ठीक है, टॉप लेवल का क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन है पाँच नंबर कि विश्व बैंक आईबीआरडी के प्रमुख उद्देश्य बताइए। तो विश्व बैंक, बैंक जो है, ठीक है, जिसको शॉर्ट में पढ़ा जाता है, ठीक है, आई बी आर डी के प्रमुख उद्देश्य क्या है, उसका एम क्या है, उसका लक्ष्य क्या है, ठीक है, विश्व बैंक का, उसके बारे में आप लोगों को लिखना है। बहुत ही टॉप लेवल का क्वेश्चन है, अर्थशास्त्र में अक्सर ये क्वेश्चन पूछा जाता है। खासकर मैं आप लोगों को भी नहीं बताया हूँ, ये video first year, second year, third year तीनों ईयर के छात्रों के लगभग इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आप सभी को मालूम है कि तीनों कक्षाओं में इस बार परीक्षा जो है वो लिखित ही होने वाली है लगभग यूनिवर्सिटियों में, तो ये याद रखिएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि आय का चक्रावार प्रवाह क्या है। तो आय यानी कि इनकम का, ठीक है, चक्राकार प्रवाह क्या है, इसके बारे में आप लोगों को लिखना है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एग्जाम में आने के चांस इसके भी पढ़ लीजिएगा। अब अगला क्वेश्चन है सात नंबर कि बैंक से क्या आशा है, मतलब कि आप लोग बैंक से क्या समझते हैं। बैंक को आप लोगों को याद रखना चाहिए कि बैंक को हिंदी में अधिकोष कहते हैं, ठीक है, बहुत लोगों को नहीं मालूम होगा, बैंक को हिंदी में अधिकोष भी कहते हैं। तो बैंक से आप लोगों का क्या तात्पर्य है या क्या समझते हैं, क्या आशा है, टॉप लेवल का क्वेश्चन एग्जाम में आने के पूरे चांस है, तो पढ़ के जाइएगा इस क्वेश्चन का आंसर, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि बिल बाजार से आप क्या जानते हैं, इसके बारे में लिखिए। तो बिल बाजार क्या है, इससे आप क्या समझते हैं, इसका संक्षिप्त में परिचय दीजिए या फिर संक्षिप्त में इसका वर्णन कीजिए, ऐसा भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि मुद्रा के, याद रखिएगा, मुद्रा के चलन वेग से आप क्या समझते हैं या फिर क्या आशय है। मुद्रा के चलन वेग से, याद रखिएगा, मुद्रा के चलन वेग से टॉप लेवल का क्वेश्चन है, ये भी एग्जाम में आने के चांस हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि भारतीय रिजर्व बैंक के, ठीक है, विकासात्मक कार्य क्या है, ये भी क्वेश्चन टॉप लेवल का है, आपके एग्जाम में आने के पूरे चांस, क्योंकि अर्थशास्त्र यानी economics किससे संबंधित क्वेश्चन है, तो जितने भी क्वेश्चन है वो बैंक से रिलेटेड, इंटरनेट बैंकिंग से रिलेटेड, ठीक है, यही सब पूछे जाते हैं। आय के जो भी स्रोत हैं इनकम के, उनसे संबंधित क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। अर्थशास्त्र का मतलब आप लोग समझ ही रहे हैं, ठीक है। तो ये भी क्वेश्चन टॉप लेवल का है, आने के एग्जाम में पूरे चांस है। आप लोगों के एग्जाम में भारतीय रिजर्व बैंक से संबंधित कुछ ना कुछ क्वेश्चन जरूर पूछा जाएगा, ये याद रखिएगा, ठीक है। तो ये रहे कि पूरे के पूरे अति लघुत्तरीय के पूरे दस क्वेश्चन जो कि टॉप लेवल के हैं। यहाँ तक कि मैं गारंटी ले सकता हूँ कि अति लघुत्तरीय मैंने दस क्वेश्चन बताए, इसमें से चार पाँच तो आपके एग्जाम में हंड्रेड परसेंट पूछे जाने के चांस है। क्वेश्चन आप लोगों को घुमा फिरा के पूछा जा सकता है, इसलिए कंफ्यूज मत होइएगा, ये याद रखिएगा, ठीक है। अब हम बढ़ेंगे लघु उत्तरीय और विस्तृत उत्तरीय को ओर। तो हम आपको बता दें लघु उत्तरीय में कौन कौन से टॉप लेवल के क्वेश्चन जो कि आप लोगों को पढ़ के जाना, उसको भी मैंने फिल्टर कर लिया है और छांट के रख लिया आप लोगों के लिए। अगला क्वेश्चन है कि व्यापार की प्रमुख विशेषताओं का वर्णन कीजिए। तो ये भी क्वेश्चन टॉप लेवल का है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आपके एग्जाम में आने के चांस बहुत हैं। व्यापार चक्र की प्रमुख विशेषताएं याद रखिएगा।
टिक कर लीजिएगा और इसके बारे में पूरा पढ़ लीजिएगा। चांस बहुत है इस क्वेश्चन आप आने के आपके एग्जाम में। दूसरा क्वेश्चन है कि राष्ट्रीय आय के अध्ययन के महत्व बताइए। तो राष्ट्रीय का जो, ठीक है, राष्ट्रीय का जो, राष्ट्र का जो इनकम का सोर्स होता है, ठीक है, उसको आप लोग अध्ययन करिए, उसके बारे में उसका महत्व क्या है वो लिखना है। तो ये भी क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए काफ़ी हेल्पफुल है और आने के भी चांस हैं, तो पढ़ जरूर लीजिएगा इसका भी आंसर, ठीक है, टॉप लेवल का है। अगला क्वेश्चन है कि व्यापारिक बैंकों के प्रमुख कार्यों का वर्णन कीजिए। देखिए, जो व्यापार से जुड़ी जो भी बैंक है, ठीक है, व्यापारिक बैंकों के, ठीक है, जो व्यापार करती हैं बैंक, ठीक है, लगभग लगभग तो सभी करती हैं, ठीक है, तो व्यापारिक बैंकों के जो प्रमुख कार्य हैं, मुख्य कार्य हैं, उसका आप लोगों को वर्णन करना है, यानी कि पॉइंट वाइज करके कम से कम 200 शब्दों में आंसर देना है, क्योंकि लघु उत्तरीय बेस के क्वेश्चन है, तो 200 वर्ड में आप लोगों को आंसर देना ही होगा, तभी आप लोगों को 5 या 7 नंबर दिए जाएंगे। अलग अलग यूनिवर्सिटियों में अलग अलग नियम है, कहीं पर 5 कहीं पर 7 प्रत्येक क्वेश्चन के दिए जाते हैं लघु उत्तरीय में। अगला क्वेश्चन है कि रेखा चित्र की सहायता से, ठीक है, फिलिप्स, ठीक है, वक्र को समझाइए। तो फिलिप, ठीक है, फिलिप्स वर्क, ठीक है, वक्र को समझाना है, वो भी रेखा चित्र के माध्यम से, कुछ लिखना भी है और चित्र बना के भी समझाना है। इस क्वेश्चन का आंसर जितने भी बता रहा हूँ ये सब आपको गूगल पे आपके सीरीज में मिल जाएगा, ढूंढने से तो आप मिलेगा ज़रूर, तो आप लोग इसका आंसर पढ़ के ज़रूर जाइएगा, ठीक है, याद रखिएगा एग्जाम में आने के चांस इसके भी बहुत ज़्यादा हैं। अगला क्वेश्चन है कि पूंजी की सीमांत दक्षता का क्या अर्थ है, निवेश फलन को निर्धारित करने वाले तत्वों का वर्णन कीजिए। पूंजी की सीमांत दक्षता का क्या अर्थ है, ठीक है, याद रखिएगा, निवेश फलन को निर्धारित करने वाले तत्वों का वर्णन करना है, ये भी इंपॉर्टेंट है, लेकिन इतना नहीं है, पढ़ना चाहे तो आप लोग पढ़ सकते हैं, अदरवाइज क्रॉस कर सकते हैं। तो ये रहे आपके एग्जाम में कम से कम 6 से 7 क्वेश्चन पूछे जाएंगे लघु उत्तरीय के, जिसमें से आप लोगों को सिर्फ और सिर्फ 5 क्वेश्चनों का आंसर देना होगा। अलग अलग यूनिवर्सिटियों में अलग अलग नियम है, मैं सभी की यूनिवर्सिटी का नहीं बता रहा हूँ कि वहाँ पर 6 या 7 क्वेश्चन पूछे जाते हैं, कहीं कहीं पे 15 भी क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं, उसमें बताया जाता है कि सिर्फ आप लोगों को 10 क्वेश्चन का आंसर देना है। तो अलग अलग यूनिवर्सिटियों में अलग अलग नियम कानून है, ठीक है। फिलहाल अब हम बढ़ेंगे दीर्घ उत्तरीय यानी कि विस्तृत उत्तरीय क्वेश्चन की ओर, जिसके आप लोगों को प्रत्येक क्वेश्चन के 10 नंबर मिलते हैं, सिर्फ और सिर्फ 4 क्वेश्चन दिए जाते हैं, उसमें से 2 का आंसर आप लोगों को देना होता है। याद रखिएगा टॉप लेवल के क्वेश्चन है। पहला है कि केंद्रीय बैंक से क्या आशय है, या फिर क्वेश्चन हो सकता है आप क्या समझते हैं अपने इस, ठीक है, इसके कार्यों का वर्णन कीजिए। तो केंद्रीय बैंक से आप क्या समझते हैं, क्या आशय है, इसके जो कार्य हैं, प्रमुख कार्य हैं, उनका आप लोगों को वर्णन करना है, यानी कि डिटेल में लिखना है, ठीक है, ए टू जेड जानकारी। तो टॉप लेवल का क्वेश्चन है, आपके एग्जाम में मैं इसकी गारंटी ले रहा हूँ 90% चांस है क्वेश्चन इस क्वेश्चन का आने का, याद रखिएगा 99%, ठीक है, टॉप लेवल का है, इसको हम सिलेक्ट कर देंगे टॉप लेवल कैटेगरी में। गूगल पे आप लोगों का आंसर मिल जाएगा इसका। लिखा है कि राष्ट्रीय आय को परिभाषित कीजिए।
इसके संबंध में मार्शल, पीगू, ठीक है, व फिशर के विचारों का वर्णन कीजिए। तो ये सब अर्थशास्त्री हैं जो कि प्रमुख हैं, ठीक है, इनमें ये बहुत अनुभवी भी हैं अर्थशास्त्र में, यानी कि आर्थिक ठीक है, जो आर्थिक एरिया है या क्षेत्र है, इस इस एरिया में बहुत एक्सपर्ट हैं। तो इनके अनुसार राष्ट्रीय आय को परिभाषित कीजिए, यानी कि परिभाषा दीजिए इनके अनुसार, ठीक है। और इनके विचार जो दिए गए हैं, इनके विचार आप लोगों को लिखना है। इन्होंने राष्ट्रीय आय के बारे में क्या अपनी परिभाषा दी है, क्या कुछ कहा है, वो आप लोगों को लिखना है। टॉप लेवल का क्वेश्चन है, एग्जाम में आने के पूरे चांस हैं, तो पढ़ जगह जरूर जाइएगा इसका आंसर, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष से क्या आशय है या फिर क्या समझते हैं, इसके उद्देश्य एवं कार्यों का वर्णन कीजिए। तो अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष से आप लोग कहाँ सकते हैं, इंटरनेशनल की बात हो रही है, उस मुद्रा, ठीक है, कोष से आप लोगों को क्या आशय है, क्या समझते हैं, इसके जो उद्देश्य हैं, क्या लक्ष्य है और इसके रीजन्स क्या है, कारण क्या है, ठीक है, वो आप लोगों को लिखना है। टॉप लेवल का क्वेश्चन है, आपके एग्जाम में आने के बहुत ज़्यादा चांस है इसके, ठीक है, बढ़ जाते हैं। अगला क्वेश्चन है कि कैम्ब्रिज समीकरणों का विश्लेषण कीजिए। ये भी क्वेश्चन कई बार पूछा गया, लेकिन इंपॉर्टेंट है, लेकिन मोस्ट इंपॉर्टेंट तो नहीं करेंगे, लेकिन इंपॉर्टेंट है, तो आप लोग इसका भी आंसर पढ़ लीजिएगा। कैम्ब्रिज के समीकरणों का विश्लेषण कीजिए, ठीक है। तो ये सारे क्वेश्चन का आंसर आप लोगों को कम से कम 400 से 500 शब्दों में देना होगा, तभी आप लोगों को पूरे नंबर मिलेंगे। आप लोग मेन मेन हेडिंग में लिख लीजिएगा अच्छे से, बीच में आप लोग बना बना के भी लिख देंगे तो एग्जाम में पूरे नंबर दे देगा। तो ये मैंने आपको बताया अति लघु उत्तरीय के 10 क्वेश्चन और लघु उत्तरीय के 5 क्वेश्चन और विस्तृत उत्तरीय के यानी दीर्घ उत्तरीय के 4 क्वेश्चन, जो कि सारे के सारे टॉप लेवल के हैं। तो मैं यहाँ तक की तो गारंटी ले सकता हूँ कि 20-25 नंबर इस वीडियो से क्लियर हो जाएंगे अगर सारे क्वेश्चन का आंसर आप लोग पढ़ के जाते हैं तो, क्योंकि मैं ज़्यादा आप लोगों को नहीं बताऊंगा। जैसे मैं इस तरह कह लूँ कि सारे क्वेश्चन मतलब मैंने बताए हैं, सारे क्वेश्चन आपके एग्जाम में हैं, तो ये तो गलत बात है ना। मैं कहीं का एग्जामिनर तो हूँ नहीं, या फिर मैंने क्वेश्चन पेपर तो बनाया नहीं जो मैं कह दूँ कि सारे क्वेश्चन मेरे द्वारा बताए ही आएंगे। तो मैं इसमें से आंकड़ा और एक्सपर्ट जो मुझे एक्सपीरियंस है उसके बिहाफ पे मैं आप लोगों को आइडिया दे रहा हूँ कि इस वीडियो से यानी कि जो भी 20 से 25 नंबर क्वेश्चन आने के चांस हैं, ठीक है। तो सारे क्वेश्चन का आंसर पढ़ लीजिएगा, और भी बहुत सारे क्वेश्चन पेपर हम आपको प्रोवाइड करते रहेंगे, तो ध्यान में रखिएगा, सारे क्वेश्चन पढ़ लीजिएगा। मिलते हैं आप लोगों को नेक्स्ट वीडियो में। और हाँ, ये सारे क्वेश्चन अगर आप लोग चाहते हैं तो लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, Telegram का, व्हाट्सअप का, ज्वाइन हो जाइए। आप लोगों को वहाँ, वहाँ पर मैं पूरा का पूरा डाल दूंगा क्वेश्चन, तो आप लोग आसानी से बाद में सर्च करके पढ़ लीजिएगा आंसर, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।